Welcome back to civil structure Techguru channel. आज हम Reliance and Disney Hotstar, जिसमें नीता अंबानी को चेयरमैन बनाया गया है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके पहले हम देख लेंगे कि जो SENSEX है, जैसे मैंने दो दिन पहले वीडियो में कहा था कि जब भी लोअर लेवल आती है तो उसमें बाइंग इंटरेस्ट आते हैं। तो आज म्यूचुअल फंड हो, एफआई हो, रिटेल इन्वेस्टर हो, सभी ने जोरदार तेज़ी से खरीदारी की, जिसके कारण SENSEX जो है 1245 पॉइंट बढ़त लेते हुए 73,745 को एक ऐतिहासिक रिकॉर्ड बनाया, जो कि ऑल टाइम हाई है। तो लास्ट आपने देखा कि दो दिन में 1400 पॉइंट के आसपास करेक्शन आई थी, क्रैश करी थी, इसमें लाखों करोड़ रुपए जो है कि मार्केट कैपिटलाइजेशन इसको कम हो गई थी। बट SENSEX की जो मार्केट की जो होती है, ये एक बहुत ही प्रॉपर्टी है, this called inherent property of the stock market. वहाँ पर आपको कम बेसी तो ये बाइंग कभी आती है, कभी सेलिंग आती है, कभी पॉलिटिकल न्यूज़ अच्छे होते हैं, कभी ख़राब होते हैं, मार्केट सीन भी कभी-कभी इसको बढ़ाने में काम आती है, कभी इंटरनेशनल सीन भी इसको बढ़ाने घटाने में काम करती है। इसको समझ पाना आम आदमी के बस की चीज़ें नहीं होती है। मार्केट में इसमें जब मार्केट कम बेसी में लॉस होता है ट्रेडर के लिए, जो डे ट्रेडिंग करते हैं, फ्यूचर ऑप्शन करते हैं, क्योंकि उसमें उनकी वैल्यू जीरो हो जाती है। बट इन्वेस्टर के लिए कहीं दिक्कत नहीं है, जब मार्केट कम आ रही तो थोड़ी सी बाइंग कर लीजिए, मार्केट अप है तो बेच लीजिए, जब प्रॉफिट में आपके एक टारगेट हिसाब से। तो आज हम देखते हैं मेन चीज़ें जो है आपका रिलायंस का हम देखते हैं। 29 फरवरी को 11,500 करोड़ की डील हुई, रिलायंस ने एक्विजिशन किया 16.34 stakes by Reliance in the Disney Hotstar, the joint venture agreement via Viacom 18। तो वायकॉम 18 जो है रिलायंस की कंपनी है, जो इसी के थ्रू से इन्होंने Disney Hot star में बाई अप किया, जो कि 16.34 शेयर उनके होंगे ज्वाइंट वेंचर के द्वारा। Viacom is the subsidiary of Reliance और in term of TV 18 broadcast and networks. Viacom 18 is a subsidiary of TV 18 Limited, which in turn is a subsidiary of Network 18 Media and Investment. Finally, इन दोनों जो कंपनी है टीवी नेटवर्क 18 और टीवी 18, इसमें रिलायंस की जो हिस्सेदारी है 73.15% है, और वायकॉम में, वायकॉम 18 में जो टीवी 18 की मेन इसकी जो सब्सिडरी है, तो इस तरह नेटवर्क 18 और टीवी 18 की मेन सब्सिडरी वायकॉम 18 हुआ। और इन सबों में जो टीवी 18 नेटवर्क है, इन समय में रिलायंस की हिस्सेदारी है 73.15%। तो डील आपका कल, अ, 29 तारीख को हुई थी, अनाउंस हुई थी। इसमें रिलायंस के शेयर तो बढ़े, बट बाकी नेटवर्क 18 मीडिया और टीवी 18 के स्टॉक्स लगभग दो दिन में ही 10% से नीचे आ गए। Global brokerage Jefferies said that Disney business has been valued much lower than widely reported in media. This transaction at rupees 40 per share to Reliance Industry. तो इस कारण से देखा कि इसको टारगेट को भी जेफरी ने बढ़ा दिया है, क्योंकि जेफरी के हिसाब से जो ग्लोबल ब्रोकरेज है, रेप्यूटेड ब्रोकरेज है, इसने कहा है कि जो डिज्नी की जो वैल्यूएशन थी उस वैल्यूएशन से बहुत कम में इनका मिला है रिलायंस को स्टैक्स। तो इस कारण से रिलायंस का जो टारगेट प्राइस है, इस तारीख को जिस दिन मर्जर घोषणा हुई थी उस दिन भी 1.2% बढ़े और आज भी जो मार्केट ही बढ़ा हुआ है, तो रिलायंस तो इसकी हिस्सेदारी जो है मार्केट का वेटेज बहुत ज़्यादा है सेंसेक्स में, निफ्टी में, तो इस कारण से उनका भी स्टॉक्स आज काफ़ी बढ़ा हुआ है। देखते हैं कि हॉटस्टार का टर्नओवर जो है 2022-23 में 70,322 करोड़ की थी और फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस में तीन thousand five hundred point seven seven crore इसकी टर्नओवर थी, जो कि बहुत अच्छा खासा टर्नओवर है। The joint venture will have more than seventy सात सौ पचास millions viewers across the India and bring together media asset across entertainment, जैसे कलर हुआ, Star Plus, Star Gold and Sports, Star Sports, Sports 18, including access to the entertainment via Jio Cinema and hot Hotstar. तो इस तरह से जियो सिनेमा हॉट स्टार के मदद होगा से इनसे सभी चीज़ों का भी एसेस कर पाएंगे ज्वाइंट वेंचर में, जो कि ये कलर से लेकर के, अ, स्टार गोल्ड और स्पोर्ट्स काफ़ी पॉपुलर है इनकी डिज्नी हॉट स्टार की, तो सभी में इनका एसेस होगा अकॉर्डिंग टू एग्रीमेंट। अब हम देखते हैं effect of above deal on the share price of Reliance and his media companies. तो सबसे बड़ा बात है जो Network 18 है वो भी स्टडी भी 5% गिरी हुई थी, आज भी 5% गिरी हुई है। तो मेन है कि लगातार फोर्थ क्वार्टर में फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ चौथा क्वार्टर में जो दिसंबर की गई है फोर्थ क्वार्टर हुई, सभी में इनका नेट प्रॉफिट में डाउन हुआ है, तो एक इशू बन सकती है। Company has posted a loss of 58.08 crores in the fourth consecutive quarters in the Network 18। आपने 29, अ, फरवरी को देखा कि डील अनाउंस हुई थी with the Hotstar and Disney, Reliance जिसमें स्टॉक्स खरीद रहे हैं। तो इसमें रिलायंस का जो स्टॉक्स है 29 तारीख को आप देखें कि 0.35% बढ़ी और आज 1 मार्च को 1.67% बढ़ी 2975 पर। और इसकी 52 हाई कल बनाई थी 3000 और आपकी लो जो है 1880 है। उसी तरह डेनवर्क अगर देखें आप तो 29 तारीख को 56.7 थी, 3% बढ़ा हुआ है। आज इसमें पचपन रुपये सत्तर पैसे में लगभग 2 बजे के आसपास इसमें गिरावट आई है। अगर Network 18 को देखें तो 29 तारीख को 4% गिरावट और आज भी 5% के आसपास गिरावट आई है, तो 2 दिन में 10% का स्टॉक टूट चुका है। इसके 52 हाई के 136 है, 52 लो है, 52 वीक लो 48 है। अगर टीवी 18 का बात करें जो कि रिलायंस की शेयर है, इसमें स्टॉक से रिलायंस मेन प्रमोटर है इसकी, तो 29 तारीख को 5% गिरावट थी और 1 मार्च को आज भी 5% गिरावट हुई। तो टीवी 18 भी 2 दिन में 10% इसमें करेक्शन आ चुकी है। तो टीवी 18 की 68.60 हाई है 52 वीक और इसकी लो है 27.35, तो फिफ्टी, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन से ये 68 हुआ है, तो लगभग तीन गुना बढ़ा है अपने लो से। तो इस तरह से इसमें भी प्रॉफिट बुकिंग आई हुई है। ओवरऑल इंटरटेनमेंट मीडिया सेक्टर को देखें तो दो तीन स्टॉक छोटे कंपनी को छोड़ के जो बड़े कंपनी है जैसे sunTV, Zee News, UFO movie, Dish TV, music broadcast, Den network, Zee entertainment, इन सभी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की जो Media Group की जो शेयर्स है उसमें 0.5% से 5% की गिरावट देखी गई है।
तो
और जो कि टीवी 18 और Network 18 ये भी आपकी जो है part of the NSE broadcast media की जो इंडेक्स है, तो इससे इसमें भी करेक्शन आई है। तो देखा गया कि कई दिनों से ओवरऑल जो है प्रॉफिट करेक्शन आ रही है आपकी इंटरटेनमेंट एंड मीडिया में। तो आगे इसको आप वॉच करने के लिए अपने चेक लिस्ट में रख सकते हैं और आगे देखिए कि इसमें और क्या एक्शन इसमें होने वाली है, मार्केट कैसे डेट करता है। Thank you very much. अब दूसरे वीडियो में फिर से मिलते हैं। I am engineer Hari for civil structure Techguruji YouTube channel. यदि आप चैनल में नए हैं तो अपने लाइक एंड सब्सक्रिप्शन प्लीज़ डाल दें ताकि आने वाला सभी वीडियो आपको टाइम पे मिलते रहे। Thank you very much. जय हिंद।